आज भारत में हम लोग चाहे वो जीएसटी हो, चाहे यूपीआई हो, जिस प्रकार का डिजिटल एक इंफ्रास्ट्रक्चर हम लोगों ने तैयार किया और डिजिटल ट्रांजैक्शंस हमने तैयार किए, आज दुनिया में अमेरिका और चाइना को भी भारत ने डिजिटल ट्रांजैक्शंस में पीछे छोड़ दिया। और आज हम सब्जी लेने भी जाते हैं तो सब्जी वाले के पास भी हम डिजिटल ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और आपको आश्चर्य होगा कि जिस समय प्रधानमंत्री जी ने फुटपाथ दुकानदारों के लिए योजना लाई और कोविड के बाद उनको एक प्रकार से खड़ा करने के लिए जो योजना आई, उस योजना के बेनिफिशियरीज को मुंबई में एक लाख लोगों को हम लोग एक साथ उनके अकाउंट में पैसा देने वाले थे। प्रधानमंत्री जी ने शर्त रखी कि इस कार्यक्रम में मैं तभी आऊंगा जब आप इन सबको डिजिटल ट्रांजैक्शन की ट्रेनिंग देंगे और जिस दिन इनके अकाउंट में पैसा जाएगा उस दिन से स्ट्रीट वेंडर्स ये जो है ये सारे डिजिटल ट्रांजैक्शन करेंगे। और मुझे बताते हुए खुशी होती है कि एक लाख तो हम नहीं कर पाए, पर अराउंड 75,000 स्ट्रीट वेंडर्स ने डिजिटल ट्रांजैक्शंस को स्वीकारा और उन्होंने उसकी शुरुआत की। तो मुझे लगता है कि दिस इज India's moment. ये जो एक परिवर्तन देश में हमको दिखाई पड़ता है कि जिस गति के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, आज हम दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बने। और विशेष खुशी हमको इस बात की है कि हमको लूट लूट कर जिस इंपीरियल ताकत ने अपने आप को एक बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में तैयार किया था, उस ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था को भी हमने पीछे छोड़ दिया और उससे भी हम आगे चले गए। और जैसा प्रधानमंत्री कहते हैं कि by 2030 we will be third largest economy of world, दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हम बनेंगे।